नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्र के दूसरे दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा आराधना की जाती है। हम आपको एक दिन पहले मां ब्रह्मचारिणी की पूजा विधि बता देते हैं ताकि आपको पूजा में कोई भूल या गलती ना हो। लेकिन इसके पहले हम जानते हैं कि माँ ब्रह्मचारिणी का क्या है मतलब। देखिए, ब्रह्म का अर्थ है तपस्या और चारिणी का अर्थ है आचरण करने वाली। इस प्रकार ब्रह्मचारिणी का अर्थ हुआ तप का आचरण करने वाली। इसके दाहिने हाथ में जप की माला एवं बाएं हाथ में कमंडल रहता है। हम आपको बताएंगे कि माँ ब्रह्मचारिणी का क्या है बीज मंत्र और क्या है पूजा विधि। लेकिन उसके पहले माँ के दूसरे दिन आप एक खास उपाय करके कैसे अपने मानसिक समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको मानसिक समस्याएं से संबंधित कोई भी दिक्कत है या कोई समस्या है तो उससे आप छुटकारा पा सकते हैं। तो आपको क्या करना है, दूसरे दिन, नवरात्र के दूसरे दिन देवी को उम्र के बराबर बतासे अर्पित करें और हर बतासे के साथ दुर्गा दुर्गा बोले। इसके बाद प्रसाद स्वयं ग्रहण करें और प्रसाद को दूसरों के बीच भी बांटें। इसके साथ साथ आपको चांदी का अर्धचंद्र या चांदी का चेन धारण करें। धारण करने से पहले देवी को जरूर अर्पित करें। इससे आपकी जो मानसिक समस्याएं हैं उससे आपको छुटकारा मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं कि माँ ब्रह्मचारिणी की क्या है बीज मंत्र। देखिए, माँ ब्रह्मचारिणी की जो बीज मंत्र है वो बीज मंत्र है ह्रीं श्रीं अंबिकाय नमः। इसके साथ साथ इसका एक महामंत्र भी है, ओम ह्रीं श्रीं ब्रह्मचारिणी दुर्गाय नमः। तो आपको नवरात्र के दूसरे दिन इस बीज मंत्र का कम से कम 108 बार जप करना है और इसके साथ साथ महामंत्र का भी कम से कम आपको 108 बार जप करना है, तब जाकर आपको माँ ब्रह्मचारिणी की जो पूजा है उसका पूर्ण फल मिलेगा। अब हम आपको बताते हैं कि पूजा की क्या है विधि। देखिए, देवी को पंचामृत से स्नान कराएं और फिर भांति भांति से फूल, अक्षत, कुमकुम, सिंदूर अर्पित करें। देवी को अड़हुल का फूल व कमल का फूल बेहद प्रिय है, अतः इन फूलों की माला देवी को जरूर अर्पित करें। घी व कपूर मिलाकर देवी की आरती आरती आपको करनी है। लेकिन ध्यान रहे कि अगर आप पुरुष हैं तो पुरुष को सिंदूर देवी को अर्पित नहीं करना है। आप चाहें तो लाल फूल अर्पित कर सकते हैं। हम आपको बताएंगे कि देवी ब्रह्मचारिणी का व्रत करने से क्या आपको लाभ मिलता है, लेकिन उसके पहले अगर आपको धन की समस्या है या धन की अभाव है तो कैसे नवरात्र के दूसरे दिन आप इन उपाय को करके धन की समस्याओं से आप निजात पा सकते हैं। तो क्या करना है आपको, नवरात्र में पानी वाला नारियल एक ले लें और उसको अपनी गोद में रख लें।
उसके बाद माँ के सामने बैठ करके आपको नारियल का, नारियल को अपने गोद में ले लेना है। उसके बाद जो मंत्र है, ओम दुंग दुर्गाय नमः, ओम दुंग दुर्गाय नमः, इस मंत्र का एक सौ आठ बार जप करना है। जप करने के बाद नारियल को बहते जल में प्रवाहित कर दें। इससे निश्चित रूप से अगर आपके ज़िंदगी में धन का अभाव है तो वो समस्याएं दूर हो जाएगी और आपको धन की प्राप्ति होगी। अब हम आपको बताते हैं कि देवी ब्रह्मचारिणी का व्रत करने से क्या लाभ मिलता है। देखिए, माँ दुर्गा का यह दूसरा रूप भक्तों को अनंत फल देने वाला है। इनकी उपासना से मनुष्य में तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार, संयम की वृद्धि होती है। जीवन के कठिन संघर्षों में भी मन कर्तव्य पथ से विचलित नहीं होता है। इसके साथ साथ माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से सर्वत्र सिद्धि और विजय की प्राप्ति होती है। देवी की आराधना से साधक का स्वाधिष्ठान चक्र भी जागृत हो जाता है। अगर आपको कोई मानसिक समस्या है तो मानसिक समस्या से भी छुटकारा आपको मिल जाता है देवी की आराधना से। विद्या बुद्धि की प्राप्ति होती है तथा कंसंट्रेशन की भी समस्याएं दूर हो जाती है। अब हम आपको बताते हैं नवरात्र के खास दिन में, इस दूसरे दिन में कैसे आप अपने मून को स्ट्रांग कर सकते हैं। देखिए, देवी को सफ़ेद फूल, सफ़ेद वस्तुएं का भोग लगाएं। देवी को अर्धचंद्र अर्पित करें और मंत्र जो मैं आपको बता रहा हूं इसका कम से कम एक सौ आठ बार जप करना है। मंत्र है ओम श्राम श्रीम सह चंद्रमसे नमः, ओम श्राम श्रीम सह चंद्रमसे नमः। इस मंत्र का कम से कम एक सौ आठ बार जप करें। उसके बाद लाल धागे में अर्धचंद्र धारण कर लें। इससे आपको अगर आपकी चंद्रमा, आपकी मून से कोई समस्याएं हो रही है तो निश्चित रूप से दूर हो जाएगी। तो मैंने आज आपको बताया कि माँ ब्रह्मचारिणी के पूजा विधि क्या है, कैसे आप उनकी पूजा करके अपनी ज़िंदगी की समस्याओं को दूर कर सकते हैं। और मैंने आपको तीन महा उपाय भी बताया है, जिस उपाय को करके आप अपनी ज़िंदगी की समस्याओं को भी दूर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन उपाय को करके अपनी ज़िंदगी की समस्याएं को भी दूर कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। आपको धन्यवाद।